हाईकोर्ट ने पुलिस उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा के पेपर लीक मामले पर जवाब के लिए नोटिस जारी करने और भर्ती से संबंधित आगे की प्रक्रिया पर फिलहाल यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया। कोर्ट ने भर्ती पर जवाब के लिए राज्य सरकार, पुलिस महानिदेशक, राजस्थान लोक सेवा आयोग सचिव, स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के अतिरिक्त महानिदेशक और दो प्रशिक्षु उपनिरीक्षकों को नोटिस जारी करने का आदेश भी दिया। कोर्ट अब इस मामले पर बाईस नवंबर को फिर सुनवाई करेगा। न्यायाधीश समीर जैन ने इस मामले में कैलाश चंद शर्मा और चौबीस अन्य की याचिका पर सुनवाई की। अधिवक्ता हरेंद्र नील ने कोर्ट को बताया कि एस आई भर्ती दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत तेरह सितंबर से परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसका पेपर लीक हो गया और इस मामले में कई प्रशिक्षु उप निरीक्षक गिरफ्तार किए जा चुके हैं।
भर्ती परीक्षा में कैलाश चंद शर्मा व अन्य ने याचिका लगाई थी। यह वह अभ्यर्थी हैं जिन्होंने दो हज़ार इक्कीस में लिखित परीक्षा का पेपर दिया था। तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस से जो पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस तक जो लिखित परीक्षा हुई थी, लेकिन लिखित परीक्षा के फर्जीवाड़े से लेकर जो इंटरव्यू तक फर्जीवाड़ा हुआ, उसके कारण यह लोग चयनित नहीं हो पाए। इस मामले में डेढ़ सौ से ज्यादा गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। इसके पश्चात स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप्स ने अपनी अभिशंसा में स्पष्ट रूप से लिखा है कि जो तस्कर हैं उनके बच्चे इस परीक्षा में चयनित हुए हैं। उन्होंने भर्ती रद्द करने की अभिशंसा कर दी। अब एक दो हफ्ते में उनकी पासिंग आउट परेड और उनको फील्ड पोस्टिंग दी जा, दी जाने वाली थी। एस ओ जी ने अपनी रिपोर्ट में स्पष्ट रूप से लिखा है कि अगर इनको फील्ड पोस्टिंग मिलती है तो रा, पूरे राज्य में कानून की स्थिति पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि यह वह लोग हैं जो पहले दिन से पैसे की उगाही करेंगे, क्योंकि इनका चयन भी उसी तरह से हुआ है। तो कोर्ट ने यह सारे बिंदु ध्यान में रखते हुए यथास्थिति का ऑर्डर पारित करा है। इस ऑर्डर के पश्चात जो इनकी फील्ड पोस्टिंग और जिनकी पासिंग आउट परेड होने वाली थी उस पर बहुत बड़ी तलवार लटक गई है।